हेलो दोस्तों, सीर दर्द एक आम बीमारी है, जिससे जाहतर लोग परिशान रहते हैं, इसके पीछे कई करण हो सकते हैं, कभी कभी ज़्यादा तनाव और उदास होने पर भी सीर दर्द होता है, सीर दर्द से छुटकारा पानी के लिए बजार में कई तरह की दवाईया मिलत हैं, लेकिन कभी कई आपकी कुछ आदतों के वज़े से भी सीर में दर्द के समस्या हो सकती है, आये जानते हैं आखिर किन बज़ों से आपके सीर में दर्द होता है, इससे बचनी के लिए आपको क्या करना चाहिए, भूख से सीर दर्द कई लोगों को भूख बिलकुर दास नहीं होती है, देर तक भूखे रहने के वज़ा से ब्लड सुगर कम हो जाता है, जिसके वज़ों से आपके सीर में दर्द हो सकता है, इसलिए आपको थोड़ी थोड़ी देर में कुछ-कुछ खाते रहना चाहिए, आइस्क्रीम के वज़ा से, ये बात सुनकर आपको अजीब लग सकता है कि आईस्क्रीम खाने के वज़े से सिर में दर्द हो सकता है। लेकिन कभी-कभी ठंडी चीजों को जल्दी-जल्दी खाने के वज़े से मुह के कोशिकाय सिकुर्णे लगती है और सिर में दर्द होने लगता है। इसलिए ठंडी चीजों को धीरे-धीरे खाना चाहिए। सुबह की काफी नहीं पीने के बज़र से। अगर आपको रोजाना चाय या काफी पीने की आदत है और एक दिन न मिले तो सिर में दर्द हो सकता है। ऐसा इसलिए होता है चुकि सरीर को आदत होती है और जब वो चीज नहीं मिलती है तो सिर में दर्द होने लगता है। ऐसे में अगर आप चाय काफी पीना छोड़ना चाते हैं तो धीरे-धीरे इन चीजों का सेवन बंद करें। इसकी जगह आप ग्रीन या ब्लैक टी पी सकते हैं। गलत पास्चर में सोना अगर आप पूरी रात गलत पास्चर में सोते हैं तो सिर में दर्द होने लगता है। साथ ही गर्दन में भी खुब दर्द होता रहता है। इसलिए सोने से पहले सीर और गर्दन को सीधा रखकर सोए ताकि सीर दज की समच्या से बच सके तो दोस्तो आसा करता हूँ आपको पता चल गया होगा कि सीर में दर्द क्यों होता है और इससे कैसे बचा जा सकता है अगर आपको यो वीडियो अच्छी लगी हो तो इसलिए लाइक और हमारी चैनल को सब्सक्राइब अवस्ते करें